हाज गाईज दिस नाइम शेक वेल्कम बाइक तो मैं यूटुब चैनल शेकसर नॉलेज कुरू आज मैं आपको बहुती इंपोर्टन वीडियो बताने जा रहा ह zoo बहुती खास इंफरमेशन देने जा रहा हूँ आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यह जान करके क्या सही में ये fact amazing है इंग्लिश के बारे में तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe ज़रूर कर ले, like और share करे, notification bell पर click करे तो चलिए शुरू करते हैं वो 10 amazing facts जो इंग्लिश के बारे में हमें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हमारे लिए बहुत ज़्यादा important है वो क्या है 10 amazing facts जो जानने के बाद हम सही में इससे समझेगे और जानेगे कि हाँ सही में ये facts है तो सबसे पहले start करते हैं first fact first fact क्या है English actually originate in north west Germany and the netherland friends अभी दक हमें ऐसा लगता था कि English जो है वो England की language है और वहीं पर originate हुई है बट इसका fact ये है कि ये जो language है actually originate हुई है जर्मनी and the netherland नौर्थ वेस्ट में तो है न ये amazing fact और हमारे लिए important knowledge तो चलिए आगे बढ़ते हैं next fact की तरब क्या है next fact go is the shortest grammatically correct sentence my dear friends go जी ओ ये सबसे English का shortest sentence है और grammatically correct है है ना ये बहुती amazing तो चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरे fact की तरब now the third fact the original name for butterfly was flutterby दोस्तों आपने फड़ फड़ाती हुई तितलिया तो देखी होगी तो उसका नाम भी आपको अभी तक आपने ही सुनाओंगा बटर्फलाई लेकिन actually इसका original name आपको मैं बता रहा हूँ जो आपके लिए बहुत amazing है वो है flutterby yes my dear friends butterfly का original name है flutterby तो है ना यह बहुत ही amazing तो चलिए आगे बढ़ते हैं अमारे next fact की तरब about 4000 words are added to the dictionary each year हर साल 4000 word English के नए dictionary में add की जाते है it is the most important knowledge for you my dear friends हर साल 4000 जो है नए शब्दों को dictionary में जोड़ा जाता है तो है ना amazing चलिए आगे बढ़ते हैं 5th fact की तरफ now the fifth fact the most common adjective used in English is good yes सबसे ज्यादा common use होने वाला English में अगर कोई adjective है तो वो है good G O O D एना my dear friends यह amazing तो चलिए पढ़ते हैं next fact की तरह 6 English is the official language of 67 countries yes English जो है ना वो 67 countries की official language में dear friends इसलिए तो मैं कहता हूं कि English is the multiple language जो पूरे वर्ड में बोली जाती है एक मात्र है इसी भाशा है one and only language English is spoken in the whole world और यह आज हमें जानने का यहां पर मौका मिल गया कि 67 countries की यह official language है ओके चलिए आगे बढ़ते हैं next fact की तरह the seventh fact the word goodbye originally comes from an old English phrase meaning good God be with you God be with you yes my dear friends goodbye यह जो word है यह actually एक old English phrase से आता है जिसका मतलब होता है जिसका मतलब होता है कि भगवान आपके साथ है God be with you फाइना amazing ओके चलिए बढ़ते हैं आगे हमारे next fact की तरह eight the first English dictionary was written in 1755 yes यह बहुत ही important knowledge है और बहुत ही amazing है कि पहली English dictionary जो लिखी गई थी वो 1755 में लिखी गई थी ओके तो आगे बढ़ते हैं next fact की तरह nine the oldest English word that is still in use is town हाँ my dear friends सबसे पुराना English का शब्द town यह है और आज भी यह use में है आज भी इसको use किया जाता है यह रहा आपका नाइन फैक्ट और इन लास्ट है 10th ओर 18 ओर 18 परसंट अफ टी इन्फोर्मेशन स्टोर्ड ओन कंप्यूटर वर्ल्ड वाइड इस इंग्लिश ओर 80 परसंट yes my dear friends 80 परसंट इन्फोर्मेशन कंप्यूटर में जो स्टोर की जाती है पुरी दुनिया में वो इंग्लिश है तो रहेना यह बहुत ही amazing facts इंग्लिश के बारे में जो आज हमें जानकर बहुत ज़्यादा इसकी knowledge मिल गई my dear friends thank you very much to watch my video thank you